हलो दोस्तो वेलकम टू माई यूटूब चेनेल आज हम लोग चामिन बनाएंगे तो चामिन बनाने के लिए मैं पहले से ही चामिन को बैल करके इसको ठंडा पाने में दो के रख दी हूँ और यहां पे मैं पत्ता गवी थोड़ा सा काट के मैं तेल में प्राई कर रही हूँ और इसको हलका सा सोते करेंगे जादा प्राई नहीं करेंगे यहां पर देख सकते है मैं पहले सेगाजर अर्प्यास को हलका फ्राइ कर चुकी हूँ उसके बाद हमदों आप गडाय में दो का घ्री में एकडाय मिन दो चमुज रेफाइन का तेल ली हूँ और इसमे थोड़ प्राइ कर लूँगी अंड उसको हम लूब चामिन में मिलाएंगे तो यहां पे मैं थोड़ा हलका मसाला भी अड़ कर रही हूं गेरा पाउडर, मेज़चे पाउडर, धनिया पाउडर ताकि हमारा जो चामिन थोड़ा सा टेस्टी बने तो सारे मसाला को इस तरह से तिल में म दो अंडा यूज़ कर रही हूं आप चाहे तो आपके पसंद से दो तीन इतना पी आपको पसंद है उतना अंडा यहां पे एड़ कर सकते हैं तो मैं यहां पे दो अंडा एड़ कर रही हूं और उसको अच्छा से भूंज लेंगे अच्छा से जिसा एक का पुजिया बनात करोना का टाइम है तो बच्चे लोग को बाहर का चीज हम लोग नहीं खिलाते हैं तो जो भी मन होता है इसको मैं घर में बना के देती हैं बचलब को तो हमारा अंडा भुझया बनके रेडी हो गया है इसको एक बार तर में निकाल लेते हैं तो इसमें मैं दो चमुच रिफाइन का तेल एड़ कर रही हूं और इसमें मैं जो चावमीन पहले से ही गरम पानी में इसको बोयल करके हलका सा ठंडा कर ली हूँ उसको अभी यहाँ पे मैं फ्राइ करूंगी तो यह देख सकते हैं इसको हमने ठंडा कर लिये हैं मैं पहले से ही बोयल कर दी थी और आप ध्यान दीजिएगा जब आप यह चावमिन बोयल करेंगे तो हलका सा आप चमुच इसमें तेल लड़ कर दीजिएगा पानी में ताकि जब चावमिन आप निकालेंगे तो आपका चावमिन चिपकेगा नहीं अबी मैं चावमिन को फ्राइ कर रही हूं इसी तरह से धीरे हो polarization देख सकते हैं और इसी तरह से आप अगर देल में फ्राइ करेंगे तो आपका चावमिन ज्यादा टूटेंगा नहीं तो यहां पर मैं स्वादानुसर नमक डाल रही हूँ यह दिखिए और यह चौमीन एकदम सिंपुल तरीका से मैं बना रही हूँ लेकिन बहुत ही साधिश्ट बनके रेडी होगा आपको बाहर में चौमीन खाने का कोई जरूत नहीं पड़ेगा घर में आप घर में चौमीन बना के सखा सकते हैं इसी तरह से और बच्चे लोग को भी खिला सकते हैं तो हमारे चौमीन जो है वो फ्राई हो गया है अभी जीतना भी सब्जी में यहां पर फ्राई करके रखी थी उसको यहां पर हम लोग एड़ कर लेंगे दिखिए सारे सब्जी में इसमें एड़ कर ली देखिए हमारे चौमीन कितना अच्छा से कलरफूल बन गया है यह देखिए कितना सुन्दर लग रहा है तो उसके बाद मैं यहां पर जो अंड़ा फ्राई करके रखी थी उसक अच्छा से मिला लेंगे यहां पर मैं बहुत ज्यादा ही थोड़ा सा चामिन बना रही हूं तो थोड़ा दिक्कत भी हो रहा है इसको मिलाने में देखिए हम लोग का चामिन अच्छा से मिक्स हो गया है और हम लोग का चामिन बन के रेड़ी हो गया है उसको निकाल के लाए हैं यहां पर और भी सब कर रहे हैं खाने के लिए और आप उसी चामिन के साथ ही सोस मिला सकते है लेक्ट नहीं तो आप बाद में भी सोस प्लेट में एड़ कर सकते है आपको जैसे पसंद है उसी तरह स से सोस यहां पर अड़ कर सकते है तो मेरे पास चीली सोस नहीं है खाली टमाटो सस है आपके पास अगर चीली सोस सोया सस होगा तो उसको भी एड़ कर सकते है तो मेरे पास चीली सास और सोया सस नहीं था तो मैं खाली टमाटो सस से ही बना रही हूँ हूँ हां और आपको मैं बोलना भूल गही थी कि जो चामिन का मसाला मिलता है पेकेट में उसको भी उसी टाइम ही एड़ करेंगे जब सबजी एड़ करेंगे तो हम लोग का जो चामिन है बहुत अच्छा टेस्ट आएगा उसमें तो यहां पर हम लोग अभी टेस्ट करेंगे इसको चामिन को देख सक ये रेसिपी अगर आप लोग को पसंद आए तो मेरे ये चैनल को लाइक, सेयर और सब्सक्राइब जरूर किजिएगा